आज जब देश आत्मन निर्भर भारत के मिशन पर चल रहा है तो उसका एक लक्ष एक्सपोर्ट्स में ग्लोबल सप्लाई चेन में भारत की हिस्सेदारी को कई गुणा बढ़ाने का भी है प्रेंड जब ग्लोबल एकोनोमी में हमारी हिस्सेदारी सबसे अधीक थी और वो समझ था हमारा देश का उसका एक बड़ा कारण भारत का ताकतवर ट्रेड और एक्सपोर्ट था हमारे दुनिया के लगवग हर हिस्से के साथ ट्रेड लिंक्स रहे हैं और ट्रेड रूट्स भी रहे हैं अज जब हम ग्लोबल एकोनोमी में अपनी उस पुरानी हिस्सेदारी को वापस पाने का प्रयास कर रहे हैं तब भी हमारे एक्सपोर्ट का रोल बहुत अहम है पोस्ट कोवीड ग्लोबल वर्ल में जब ग्लोबल सप्लाई चेन को लेकर आज एक व्यापक डिबेट है तब हमें नए अवसरों का लाब उठाने के लिए पूरी ताकट लगा दे ही हैं आप सभी जानते हैं कि इस वक्त हमारा एक्सपोर्ट जीडिपी का लगबग 20 प्रतिशत है हमारी अर्थववस्था के साईश हमारे पोटेंशल हमारी मैनिफेक्टरिंग और सर्विस इंड़स्ट्री के बेश को देखते हुए इसमें बहुत बुद्धी की संभावना है ऐसे में आज जब देश आत्म निरभर भारत के मिशन पर चल रहा है तो उसका एक लक्ष एक्सपोर्ट्स में ग्लोबल सप्लाई चेन में भारत की हिस्सेदारी को कई गुणा बढ़ाने का भी है और इसलिए आज हमें यह सुनिशित करना है कि इंटरनेशनल डिमांड के अनुसार हमें एक्सेस मिले ताकि हमारे बिजनेश खुद को स्केल अप कर सके ग्रोव कर सके हमारी इंडर्स्ट्रीज को भी बेस्ट टेकनलोजी की तरब जाना होगा इनोवेशन पर फोकस करना होगा और आर एंडी में हिस्सेदारी बढ़ानी ही पड़ेगी ग्लोबल वेल्यू चेन में हमारा शेर इसी रास्ते पर से चड़कर ही आगे बढ़ेगा कॉम्पिटेंस, कॉम्पिटिशन और एक्सेलन्स को प्रोसाइद करते हुए ही हमें हर सेक्टर में ग्लोबल चेंपियन्स तैयार करने है साथियों एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए चार फेक्टर्स बहुत महतोपूर है पहला देश में मैनिफेक्टरिंग कई गुना बढ़े और क्वालिटेटिवली कॉम्पिटिटिव होना चाहिए और जिसने अभी कुछ साथियों नहीं कहा कि आज दुनिया में एक ऐसा बर्ग तैयार हुआ है जो कीमत से ज़्यादा क्वालिटि पर फोकस करता है और हमें इस चीज को एडरेस करना ही पड़ेगा दूसरा ट्रांस्पोर्ट की लोजिस्टिक्स की दिक्कते दूर हो इसमें राज्य सरकारों को भी केंद्र सरकार को भी और जो भी प्रावेट उसमें प्लेयर्स होते हैं इन समने अपनी भूमे का निभानी होगी तीसरा एकस्पोर्ट के साथ सरकार कंदे से कंदा मिलाकर के चले यह कोई राज्य सरकार है इसमें अगर इन्वाल नहीं है राज्य में जो प्रकार की एक्सपोर्ट कांसिल्स है वो अगर इन्वाल नहीं है और कोई एक बापारी अपने तरीके से एक्सपोर्ट करता रहता है आइसोलेटर वर्ज में तो हमें जो परिणाम चाहिए वो नहीं म लेंगे हमें मिलकर के ही प्रयास करना होगा और चौथा फैक्टर है जो आज के इस आयोजन से जुड़ा है और वो है भारतिये प्रोडक्स के लिए इंटरनेशनल मार्केट यह चारो फैक्टर्स एक जूट होंगे तभी भारत का लोकल ग्लोबल होगा तभी Make in India for the world के लक्ष को हम बहतर तरीके से हासिल कर पाएंगे क्क तरीके से जूट है जो आज कर दो आज से जूट है जो आज जिस आज से आज से जूट है उपने माझे एक्षका पाएंगे जूट है झाले इंचे अजे गलेदये विन चाले लोगगा